चौथी प्रकृति जब हम पार्टी की बात करते हैं तो वह है गुटों में तालमेल और सहनशीलता। एक और गठबंधन की राजनीति थी, एक और विभिन्न विरोधाभासी जो तत्व थे, वो एक दूसरे से जुड़े हुए थे। तो दूसरी ओर ये बात भी ख्याल रखना चाहिए कि गुटों में तालमेल और सहनशीलता थी, तभी तो एक मत होते थे, तभी तो आम सहमति आती थी। इसीलिए चौथा बिंदु अलग से लिया गया है, गुटों में तालमेल और सहनशीलता। गांधी की बात से भले ही कई नेता सहमत नहीं रहे हों, लेकिन अंततः उनकी बात मानते थे, उनकी बात को सहते थे। यही उनका बड़प्पन भी था। विभिन्न गुटों और हितों में तालमेल पैदा करके उन्हें साथ लेकर चलने की क्षमता कई बार कांग्रेस को सुलह और समझौते का रास्ता भी अपनाना पड़ा, समझौता करना पड़ा कांग्रेस को कई बार अपनी आधारभूत मुद्दों पर सुलह करना पड़ा। लेकिन उसका अच्छा पहलू ये, अच्छा प्रभाव ये कि कांग्रेस एकजुट बनी रही। समझौते का रास्ता कई बार यदि अपनाना पड़ा तो इसका अर्थ ये नहीं कि दल टूटने की कगार पर था, बल्कि इसका अर्थ ये कि सबकी सहमति लेकर साथ चलने की जो कांग्रेस की प्रवृत्ति हो गई थी वह जारी थी। मुस्लिम लीग की यदि बात करें तो मुस्लिम लीग को अपने साथ बनाए रखकर राष्ट्रीय आंदोलन को आगे बढ़ाने का प्रयास कांग्रेस ने किया। यदि आप इतिहास को झांकें, 1905 से लेकर 1920-25 तक के काल का इतिहास, मुस्लिम लीग की स्थापना से लेकर आगे तक का, तो कई आप उदाहरण पाओगे जब कांग्रेस ने भरसक कोशिश की कि मुस्लिम लीग को साथ लेकर चलें और साथ लेकर चलने के लिए जो कुछ समझौता संभव है उसे किया जाए। कई बार ऐसा करते हुए सिद्धांतों के साथ भी उसने समझौता किया और उसका आरोप उस पर लगता है बारंबार, आज भी लगता है। इतिहासकार, इतिहासविद कांग्रेस को ऐसे आरोपों से नहीं छोड़ते, मुक्त नहीं करते। लेकिन इसका दूसरा पहलू ये था कि इस समझौतावादी नीति, सहनशीलता की नीति, तालमेल की नीति के परिणाम स्वरूप समाज के विभिन्न गुट, विभिन्न हित कांग्रेस के साथ में चले, कांग्रेस सफल रही और विभिन्न विचारधाराओं वाले तत्व भी कांग्रेस का अंग बने रहे। एक और साम्यवादी विचारधारा, वो भी कांग्रेस में सक्रिय थी।
साम्यवादी विचारधारा अर्थात पूरी तरह से एक अलग विचारधारा के लोग होते हैं। इनकी सोच बिल्कुल अलग रहती है। ये लोग धर्म पे कतई विश्वास नहीं करते। ये लोग किसी भी तरीके से उच्च वर्ग के प्रति सहिष्णु हो ही नहीं सकते। सख्त इन्हें नफरत है, केवल मजदूरों, किसानों और निम्न तबकों की बात करते हैं। ऐसे लोग भी कांग्रेस के अंदर समाहित थे और उन्हें बोलने की स्वतंत्रता थी, सक्रिय रूप से भाग लेने की स्वतंत्रता थी। एक गुट के रूप में ये लोग कांग्रेस के अंदर ही सक्रिय रहे। कांग्रेस की दूसरी विशेषता ये भी थी कि सहनशीलता, विचारों का तालमेल एक और सहनशीलता दूसरी बात। जब भी किसी प्रश्न या मुद्दे पर विचार होता था तो हर एक को अपना मत, अपना विचार रखने का मौका दिया जाता था, चाहे वो विरोधी ही क्यों न हो। और बल्कि ऐसा देखा गया कि विरोधी विचारों को और ध्यान से सुना जाता था। स्वतंत्र भारत की राजनीति के शुरू के वर्षों में सत्तारूढ़ दल जो कांग्रेस थी और विपक्षी दलों में जो अच्छे संबंध थे, उसके पीछे यही सहनशीलता एक मुख्य कारण रही। कांग्रेस की यही सहनशीलता का इतिहास मुख्य कारण था विरोधी दलों और कांग्रेस के बीच के मधुर संबंधों का, देश के स्वतंत्रता के बाद के प्रारंभिक वर्षों में। उस समय कांग्रेस में सहनशीलता की भावना होने के कारण विपक्षी नेता अपनी बातों को और तर्क को सामने रखते थे तो उनकी बातों को बड़े ध्यान से और सम्मान से सुना जाता था, विचार किया जाता था, चाहे वो संसद के अंदर हो चाहे संसद के बाहर हो। और वही विरोधी दलों के साथ भी था। वे लोग भी कांग्रेस की कांग्रेस के जो वट वृक्ष रूपी आकार था उसके तले अपने को दबा महसूस नहीं करते थे। वे भी कांग्रेसी नेताओं को, उनके विचारों को और सरकार को सम्मान देते थे। ट्रस्ट बिगेट्स ट्रस्ट, एक दूसरे पर विश्वास करते थे, एक दूसरे का सम्मान करते थे। हाँ, यदि हम देखें तो चुनावी प्रतिस्पर्धा की बात करें जो स्वतंत्रता आंदोलन, जो स्वतंत्रता के बाद शुरू हुई, तो पहले दशक में कांग्रेस ने शासक दल की भूमिका निभाई और विपक्ष की भी भूमिका निभाई। इसके मायने क्या हुए कि कांग्रेस शासक दल था, लेकिन चूँकि विपक्ष बहुत नगण्य था, कांग्रेस के अंदर के ही लोग कांग्रेस के विचारों का प्रखर विरोध करते थे, पुरजोर बहस करते थे, वाद विवाद करते थे। तो कांग्रेस शासक दल होते हुए विरोधी दल भी था। शासक दल और विपक्षी दल, ये दोनों दलों की भूमिका बखूबी निभा रहा था। वैसे ही जबकि संविधान सभा दो भूमिकाएँ निभा रहा था, एक तो संविधान बनाने की और दूसरा देश चलाने की। कार्यपालिका की भूमिका और साथ ही साथ व्यवस्थापिका की भूमिका दोनों जैसे संविधान सभा निभा रहा था, वैसे ही प्रारंभिक दौर में कांग्रेस जो है वह सत्ताधारी दल और विपक्षी दल दोनों की भूमिका निभा रहा था, क्योंकि कहने को विपक्षी दल के नाम से बहुत कम दल थे, बहुत कम विरोध था, लेकिन कांग्रेस चूँकि विचारधारात्मक गठबंधन थी, कांग्रेस के अंदर के ही लोग कांग्रेस के विचारों का विरोध करते थे, जहाँ पर उन्हें विरोध करना होता था, वाद विवाद करते थे, जिरह करते थे, आदि आदि। ये प्रारंभिक वर्षों की बात। इसी कारण और इसी को ही प्रारंभिक वर्षों की जो भारतीय राजनीति है, ये पंद्रह वर्षों की जो भारतीय राजनीति है, उसे हम कहते हैं कांग्रेस प्रणाली का काल। कांग्रेस प्रणाली का काल के संबंध में आप अन्य अध्याय में अध्ययन करेंगे। फिलहाल और इस अध्याय में आप अध्ययन करते हुए कांग्रेस प्रणाली को और विस्तार से समझेंगे। यहाँ पर बड़े संक्षिप्त में हमने बता दिया कि कांग्रेस प्रणाली के तहत गठबंधन, विचारधारात्मक सहनशीलता और तालमेल, सामाजिक सहनशील, सामाजिक गठबंधन आदि आदि, ये कांग्रेस प्रणाली का एक अहम हिस्सा थी। कांग्रेस स्वयं की प्रकृति और कांग्रेस के प्रभुत्व के कारण, जिनको अब हमने अच्छी तरह समझ लिया और बड़ा रोचक रहा है ये अध्ययन। आपको भी मज़ा आया होगा ये जानते हुए कि कांग्रेस पार्टी, जिसे आज हम इतना सुनते हैं, जो आज संघर्ष कर रही है, उसके शुरुआती दौर कितने सुंदर थे और कैसे बदलाव आया है। इतिहास बिल्कुल स्पष्ट बताता है कि हर चीज का उतार और चढ़ाव होता है।
कांग्रेस के वर्चस्व से लेकर आज हम भारतीय जनता पार्टी के वर्चस्व के दौर में आ गए हैं। लेकिन दोनों की वर्चस्वता में अंतर है। कांग्रेस अपने प्रारंभिक काल से ही एक विशाल बटवृक्ष थी और उस काल में एक छोटे से दल का जन्म होता है जिसका नाम था जनसंघ। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के द्वारा स्थापित एक अलग विचारधारा का दल अपने को जनसंघ नाम से शुरू करता है और प्रारंभिक चुनाव में से तीन सीटें मिलती हैं लोकसभा में। तीन सीटों वाला वह दल आज भारतीय जनता पार्टी के रूप में 303 सीटों वाला दल है। और बल्कि गठबंधन की बात करें तो 303 नहीं, तीन सौ तिरपन सीटें इसके पास हैं। तो विपक्षी पार्टियाँ अपनी भूमिका समय समय पर निभाती रही, इसका भी हमने अध्ययन किया। और जनसंघ भी एक विपक्षी पार्टी थी। अब हम इस अध्याय में आते हैं, इस अध्याय के उस पड़ाव पर जहाँ पर अब हम समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर विपक्षी पार्टियाँ कौन-कौन सी थी, किस रूप में उन्होंने अपनी भूमिका निभाई, इनका उदय कैसे हुआ और आज वे कहाँ पर हैं, उसमें से कितने हाशिए में चली गए और कितनी आज भी अपना अस्तित्व बनाए रखी हैं, अपने को मजबूत रखी हैं। भारतीय राजनीति में यदि हम बात करें तो आज़ादी के बाद सक्रिय दलों की जब मैंने बात की थी तो दो दल बताए थे, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और कांग्रेस। लेकिन यदि भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को छोड़ दे तो सभी दल जो विपक्षी थे उनका उदय स्वतंत्रता के बाद हुआ। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को छोड़ दें तो स्वतंत्रता के बाद उदित होने वाले सभी दल थे। इनमें से कई दल जो ऐसे थे जो कांग्रेस से निकले थे, कांग्रेस में उनका वजूद था पर कांग्रेस से टूटकर अलग हुए। जैसा मैंने बताया कि कांग्रेस एक सामाजिक और वैचारिक गठबंधन था। कभी-कभी कई बार ऐसे हादसे भी हुए जब इस गठबंधन में सेंध पड़ी और कुछ लोगों ने वैचारिक मतभेद के कारण अपने को कांग्रेस से अलग कर लिया और अलग दल बना लिए। ऐसे कई दल बने जो कांग्रेस से टूट कर बने। यद्यपि 1960-70 के दशक में कई नई पार्टियों का उदय हुआ, लेकिन उनकी जड़ें हम 1950 के अस्तित्व में आई विपक्षी पार्टियों में देख सकते हैं। इस बात को पुनः समझ लें, 1960 और 70 के दशक में, अर्थात 1960 से लेकर 1980 कई नई पार्टियाँ आई, लेकिन यदि आप थोड़ा सा इन पार्टियों का अध्ययन करें, थोड़ा बारीकी में जाएँ, तो आप पाएँगे इन सब के पीछे 1950 में जो पार्टियाँ थीं उनकी जड़ें हैं, उनके मूल में उनकी जड़ें हैं। अर्थात ये मूलतः 1950 के दशक की ही पार्टियाँ हैं, उनका थोड़ा बदला हुआ स्वरूप है। जैसा मैंने जनसंघ की चर्चा की। 1950 और 60 के दशक में विपक्षी पार्टियों को लोकसभा में नाम मात्र का प्रतिनिधित्व था। हमने देखा कांग्रेस तीन फिर कम्युनिस्ट पार्टी 15-16 और बाकी सब दो तीन एक दो तीन। तो नाम मात्र का प्रतिनिधित्व मिला, लेकिन योगदान इनका बड़ा अहम था। अपनी उपस्थिति से तथा लोकसभा के अंदर और चुनावी प्रक्रिया में भाग लेकर इन्होंने बड़ी सक्रिय भूमिका निभाई और भारत को लोक, भारत में लोकतंत्र को मजबूत बनाने में प्रारंभिक दौर में भी इन विपक्षी दलों ने बहुत बड़ा योगदान दिया है, इससे कोई नकार नहीं सकता। कई बार तो पार्टी संख्या कम होने के बावजूद भी कांग्रेस पार्टी की तार्किक आलोचनाएँ करते हुए, कांग्रेस पार्टी की मनमानी पर रोक लगाते हुए, इन छोटी छोटी पार्टियों के नेताओं ने बड़े अच्छे अच्छे भाषण दिए और सफलता भी पाई इनकी मनमानी पर रोक लगाने पे। तानाशाही प्रवृत्ति को चेक करने के लिए और कड़ी आलोचना करने के लिए और तर्क के आधार पर इन्होंने आलोचना की। इसी पार्टियों के कारण हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि कांग्रेस के प्रारंभिक काल में या स्वतंत्रता के बाद जब लोकतंत्र की नींव को मजबूत करने की जहाँ एक चुनौती थी, वहाँ इन दलों ने तानाशाही प्रवृत्तियों पर रोक लगाने में काफ़ी कुछ सफलता पाई और उसका श्रेय काफ़ी कुछ इन विरोधी दलों को जाता। इन पार्टियों की श्रृंखला की यदि बात करें तो सबसे पहली पार्टी जिसका हम जिक्र करना चाहेंगे वो communist party of India, CPI. CPI की यदि बात करें तो 1920 के दशक के शुरुआती कालों में कम्युनिस्ट ग्रुप आता है। 1917 में रूस में क्रांति होती है, कम्युनिस्ट क्रांति। उसका परिणाम, उसका पूरे विश्व में फैलता है। भारत भी उससे, उसके प्रभाव से बच नहीं पाता और भारत में कम्युनिस्ट सोच वाले लोगों का उद्भव होता है। ये वही काल है सोवियत संघ की क्रांति के बाद के वर्ष। 1935 से इन साम्यवादियों ने कांग्रेस के बैनर तले ही काम करना शुरू किया। कांग्रेस के दायरे में ही रहकर काम करना शुरू किया। और नेहरू को इसका प्रबल समर्थन था, क्योंकि नेहरू भी काफ़ी कुछ समाजवादी विचारधारा से या कम्युनिस्ट विचारधारा से प्रभावित थे। कांग्रेस से साम्यवादी सन 41 में अलग होते हैं, जब मतभेद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो अंततः साम्यवादी अलग होते हैं। और आज़ादी हासिल करने या आज़ादी हासिल होने पर उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद कम्युनिस्टों के अंदर ही बहुत सारी अलग-अलग विचारधाराएँ, अलग-अलग स्वर आते हैं। इस पार्टी के सामने मुख्य बात यह थी कि आखिर जो आज़ादी हासिल हुई उसकी प्रकृति कैसी है? क्या यही आज़ादी है? क्या देश इतने वर्षों तक जो संघर्ष कर रहा था इसी के लिए कर रहा था कि अंग्रेज गए और एक खास तबके का दबदबा भारत की राजनीति में आ गया? या आज़ादी के मायने ये हैं जहाँ पर मजदूरों को सत्ता में स्थान मिले? तो आज़ादी की प्रकृति को लेकर कम्युनिस्टों के अंदर ही बहुत सारे मतभेद हो गए। यहाँ तक कि सवाल ये भी उठने लगा इनके बीच में कि क्या वास्तव में भारत आज़ाद हुआ है? कई कम्युनिस्ट तो ये भी कहने लगे कि भारत की ये आज़ादी तथाकथित है, झूठी है। ऐसी आज़ादी के क्या मायने जिसमें गरीब तबके, मजदूर तबके को कोई फायदा ना मिले? अंग्रेज गए तो उसके बदले नए रूप में समाज का एक तबके का दबदबा आ गया है, जो कम्युनिस्टों के एक वर्ग को स्वीकार नहीं था, और इसीलिए आज़ादी पर ही प्रश्न उठने लगा। अगला घटनाक्रम, इस आज़ादी की बात को लेकर इसके, इस पर प्रश्न चिन्ह लगाते हुए तेलंगाना क्षेत्र में आंदोलन होता है कम्युनिस्टों का, हिंसात्मक आंदोलन करते हैं, ये दिखाने के लिए कि वे लोग इस आज़ादी से खुश नहीं हैं। तो कम्युनिस्टों के द्वारा एक तरीके का पहला हिंसक आंदोलन तेलंगाना में, जो आंध्र प्रदेश का हिस्सा था, लेकिन साम्यवादी इसमें सफल नहीं हो सके, जनता का समर्थन उन्हें नहीं मिला और अगली बात, सशस्त्र सेनाओं का प्रयोग करके इनके इस हिंसात्मक आंदोलन को दबा दिया गया, कुचल दिया गया। लेकिन अपराइजिंग तो हुई, विरोध तो हुआ, हिंसा तो हुई। सन इक्यावन में साम्यवादी पार्टी ने हिंसक रास्ते को छोड़ने का निर्णय लिया और चुनावी राजनीति में आई। आम चुनाव में भाग लेने का निर्णय लेती है। ये देखिए, इसके इसके कम्युनिस्ट पार्टी के उदय, विकास और बदलाव के पायदान की बात कर रहा हूँ मैं। सन 20 में शुरुआत होती है, सन 35 में कांग्रेस के बैनर के तले आती है, सन 41 में कुछ मुद्दों को लेकर कांग्रेस से अलग हो जाती है, स्वतंत्रता के बाद आज़ादी को लेकर प्रश्न चिन्ह उठता है और उसके बाद अगला तेलंगाना में हिंसक आंदोलन, फिर अगला आंदोलन के कुचल दिया जाता है सशस्त्र सेनाओं के बल पर, उसके बाद अगला आम चुनाव की राजनीति में भाग लेने पर कम्युनिस्टों में सहमति होती है। पहले आम चुनाव में कम्युनिस्ट पार्टी 16 सीट जीतती है और सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी विपक्षी पार्टी, वैसे सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस तीन सीट, दूसरे नंबर पर कम्युनिस्ट पार्टी, जैसा कि आपने आंकड़ों का अध्ययन किया पूर्व में। लेकिन इस दल को ज़्यादातर समर्थन कहाँ मिलता है? वही आंध्र प्रदेश, तेलंगाना क्षेत्र में, पश्चिमी बंगाल, केरल और बिहार में। यहाँ उसकी उसकी विचारधारा सीमित रहती है इन क्षेत्रों में। अगला पड़ाव, इसके जो प्रमुख नेता थे कम्युनिस्ट पार्टी के, जिनमें ए के गोपालन, S A Dange, Shripad Amrit Dange, E M S Namboodiripad, जिनका ज़िक्र मैंने पूर्व में किया है, P C Joshi, Ajay Ghosh, P Sundarayya, ये कई नाम उभर कर सामने आते हैं और आप पाएँगे ये नाम विभिन्न क्षेत्रों से है। केरल से भी इसमें नाम है, मद्रास से भी, बंगाल से भी और इसके अलावा बिहार से भी। अगला बिंदु, चीन और सोवियत संघ। सोवियत संघ में 1917 में क्रांति होती है और कम्युनिस्ट विचारधारा पूरे देश में छा जाती है। एक पार्टी रूल। चीन में उन्नीस सौ उनचास में कम्युनिस्ट क्रांति होती है और माओ जे डोंग वन पार्टी रूल लाते हैं और कम्युनिस्ट पार्टी का वर्चस्व वहाँ हो जाता है, एक दलीय व्यवस्था। लेकिन चीन और सोवियत संघ दोनों कम्युनिस्ट विचार द्वारा विचारधारा के होते हुए भी दोनों में काफ़ी कुछ अंतर था।
विचारधारात्मक अंतर दोनों कम्युनिस्ट देशों की सरकारों के बीच में बहुत था, जिसके कारण क्या होता है, भारतीय कम्युनिस्ट खेमे में भी समस्या खड़ी होती है। कुछ लोग अपनी प्रेरणा स्रोत के रूप में चीन की ओर देखते हैं, कुछ लोग विचार अपने को विचारों से सोवियत संघ से निकट पाते हैं और इस प्रकार भारतीय कम्युनिस्ट धारा जो है वो दो भागों में टूट जाती है, एक सोवियत संघ से प्रभावित, दूसरी चीन से प्रभावित। ये घटना होती 1964 में। सन चौंसठ में कम्युनिस्ट पार्टी में बिखराव आता है। सोवियत संघ की विचारधारा को जो लोग मानते हैं वे कम्युनिस्ट पार्टी में बने रहे और विरोध में जो लोग थे वो लोग भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सिस्ट या सीपीआईएम के नाम से खड़े हो गए। CPI communist party of India Marxist उन्होंने लिखना शुरू किया और इस प्रकार अलग दल बना लिया। आज भी ये दोनों दल कायम हैं, एक सोवियत संघ से प्रेरित है, एक चीन से प्रेरित है। सोवियत संघ स्वयं का विघटन हो गया, कम्युनिस्ट पार्टी वहाँ से पूरी तरह आमूल चूल गायब हो गई और सोवियत संघ एक ऐसा मॉडल बन गया जो कम्युनिस्ट विचारधारा की असफलताओं को प्रदर्शित करता है। उसके बावजूद भारत में सोवियत विचारधारा से प्रभावित कम्युनिस्ट पार्टी का अस्तित्व बना है, यद्यपि इसका प्रभाव कम हुआ। और दूसरी ओर चीन से प्रभावित जो दल है वह है सीपीआईएम, सीपीआई मार्क्सिस्ट। ये रहा कम्युनिस्ट विचारधारा का इतिहास भारत में। इसके अलावा और भी बहुत कुछ है, लेकिन दलगत राजनीति की बात करें तो हमको यहीं तक सीमित रहना होगा। अगला, सोशलिस्ट पार्टी। सोशलिस्ट पार्टी जो है उसको हम आज़ादी के पहले का दल मान सकते हैं। इसकी जड़ों को आज़ादी के पहले तब ढूंढ सकते हैं जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस राष्ट्रीय आंदोलन चला रही थी, स्वतंत्रता आंदोलन चला रही थी। इस राष्ट्रीय सोशलिस्ट पार्टी का गठन कांग्रेस के अंदर ही हुआ 1934 में। याद रखें 1934 में। और इसमें कुछ युवा लोग थे, यंग फायर ब्रांड लोगों की मदद से इस पार्टी की स्थापना होती है। नेहरू का भी इसको वरद हस्त हासिल था। समाजवादी विचारधारा के नेहरू भी थे और सोवियत संघ से प्रभावित थे, और ये पार्टी भी अपनी प्रेरणा स्रोत के रूप में सोवियत संघ को देखती थी। 1934 में इसकी स्थापना होती है।
ये कांग्रेस से कैसे भिन्न थी? कांग्रेस को ये ज़्यादा से ज़्यादा परिवर्तनकामी और समतावादी बना, बनाना चाहती थी। समतावादी और परिवर्तनकामी। सन 1948 में कांग्रेस ने अपने संविधान में बदलाव किया, जब वो एक राजनीतिक दल बन जाती है। स्वतंत्रता आंदोलन समाप्त हो जाता है। गांधी तो यहाँ तक कहते हैं कि कांग्रेस को स्वतंत्रता आंदोलन के साथ ही भंग कर देना चाहिए, क्योंकि इसका जन्म स्वतंत्रता आंदोलन के लिए हुआ था। लेकिन ऐसा नहीं होता। वह पार्टी बनी रहती है, लेकिन कुछ बदलाव के साथ। 1948 में एक बदलाव उसने किया, और ये बदलाव इसलिए किया गया था ताकि कांग्रेस के सदस्य दोहरी सदस्यता न रखें, अर्थात सोशलिस्ट पार्टी के भी सदस्य रहें और कांग्रेस के भी सदस्य रहें। पहले वो गठबंधन था, लेकिन कोई संधि या कानूनी रूप से कोई सहमति नहीं थी। विचारधाराओं के प्रति सहनशीलता कांग्रेस के प्रकृति में थी, लेकिन अब बदलते परिप्रेक्ष्य में देखा गया कि ये प्रतिस्पर्धात्मक राजनीति जो है, सत्ता की राजनीति, उसमें विचारों का टकराव कुछ ज़्यादा ही हो रहा है और इसका कुछ दुरुपयोग भी होने की संभावना है। इसके मद्देनज़र कांग्रेस ने 1948 में एक बदलाव किया और कहा कि कांग्रेस के सदस्य दोहरी सदस्यता अब नहीं रख सकते। दोहरी सदस्यता रखते हुए वे कांग्रेस के सदस्य नहीं रहेंगे। इसका परिणाम और किनको ध्यान में रख के ये बदलाव किया गया था, यही सोशलिस्ट जैसे गुटों को। जैसे ये बदलाव लागू होता है, कांग्रेस के समाजवादी तत्व मजबूरन 1948 में अलग हो जाते हैं और अलग होकर क्या बनाते हैं, सोशलिस्ट पार्टी। 1934 से में स्थापना, 1948 में विघटन, कांग्रेस से हटकर। मैंने आपको बताया कि बहुत सी पार्टियाँ 1950 के दशक में कांग्रेस से ही अलग होकर बनी हैं। उनमें सोशलिस्ट पार्टी एक थी, तो मजबूरन इन्हें अलग होना पड़ा और सोशलिस्ट पार्टी चुनाव में कुछ खास तो नहीं कर पाई, लेकिन अस्तित्व इसका बना रहा। इसके बुरे परफॉर्मेंस से पार्टी के जो समर्थक थे उनको जो उम्मीद थी उनमें बड़ी निराशा हुई। पहले चुनाव में तो उनको बहुत ही कम मत मिले। हालाँकि सोशलिस्ट पार्टी की मौजूदगी हिंदुस्तान के अधिकतर राज्यों में थी, क्योंकि सोशलिस्ट पार्टी के बहुत से सदस्य पुराने कांग्रेसी थे जो पूरे देश में अंदरूनी इलाकों तक छाए हुए थे। लेकिन जो लोग छोड़कर सोशलिस्ट पार्टी में आए, कांग्रेस छोड़कर, वे उतने प्रभावशील साबित नहीं हुए कि वो सोशलिस्ट पार्टी को एक नई ऊर्जा दे सकें, सोशलिस्ट पार्टी को कांग्रेस की टक्कर का दल बना सकें। परिणामों ने साबित कर दिया इसकी ताकत बहुत कम है।
इसे बहुत छिटपुट सफलता ही मिली, बस, और बड़ी निराशा हुई। ये जो पार्टी थी, सोशलिस्ट पार्टी, ये समाजवादी लोकतांत्रिक समाजवाद की विचारधारा में विश्वास करती। समाजवादी लोकतांत्रिक समाजवाद, ये इसकी विचारधारा का हिस्सा था और इस आधार पे वे कांग्रेस तथा साम्यवादी दोनों से अलग थे। कांग्रेस की विचारधारा से अलग थे और कम्युनिस्ट विचारधारा से भी अलग थे, क्योंकि इनकी सोच थी लोकतांत्रिक समाजवाद। ये कांग्रेस की आलोचना इसलिए करते थे कि वह पूंजीपतियों और जमींदारों का पक्ष ले रही है और मजदूरों किसानों की उपेक्षा कर रही है। तो कांग्रेस की प्रकृति में निश्चित रूप से बदलाव तो आया था कि वो फिर से पुनः शिक्षित वर्गों के नेतृत्व वाली दल बन गई थी। जनाधार तो या जन जो जन आधार जो था वो तो सामान्य जनता का था, आम आदमी का था, लेकिन ऊपर का नेतृत्व शिक्षित लोगों के हाथ में, धनाढ्य वर्ग के लोगों के हाथ में जाता हुआ देखने पर, दिखने पर इन समाजवादियों ने कटु आलोचना की और उस हद तक वो कांग्रेस से नाराज थे और इसीलिए अलग भी हुए। उनका बड़ा स्पष्ट आरोप था कि आपका दल जो है वो पूंजीपतियों का दल हो रहा है, जमींदारों का पक्ष ले रहा है, मजदूरों किसानों की उपेक्षा कर रहा है। इस समाजवादी विचारधारा का नेतृत्व राम मनोहर लोहिया, बहुत प्रसिद्ध नाम, लोहियावादी बाद में एक नई विचारधारा आई। राम मनोहर लोहिया जो नेहरू को बराबर की टक्कर देते थे, वाद विवाद में जो संसद के अंदर अपने भाषणों के लिए जाने जाते हैं, वो राम मनोहर लोहिया के नेतृत्व में कुछ समाजवादियों ने कांग्रेस से अपनी दूरी बढ़ाई और कांग्रेस की आलोचना की और इन्हीं को हटाने के लिए 1948 में वो प्रावधान लाया गया कि दोहरी सदस्यता नहीं ले सकते। कुछ अन्य समाजवादी भी थे जिसमें अशोक मेहता, उन्होंने कांग्रेस के हल्के फुल्के सहयोग की तरफदारी भी की, लेकिन कुल मिलाकर यह हुआ कि सोशलिस्ट पार्टी अलग हो गई। इसके बाद में कई टुकड़े भी हुए और हुए, किसान मजदूर प्रजा पार्टी, प्रजा सोशलिस्ट पार्टी, संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी, नए नए नामों से सोशलिस्ट पार्टी का ही विघटन होता चला गया, जिसमें जयप्रकाश नारायण, अच्युत पटवर्धन, अशोक मेहता, आचार्य नरेंद्र देव, राम मनोहर लोहिया जिनका नाम मैंने पूर्व में लिया है, एस एम जोशी, ये सब बड़े प्रसिद्ध नाम थे और नेहरू से कोई कम नहीं थे अपने प्रभाव में, अपने विचारों में, अपनी स्पष्टवादिता में, अपनी जीवन शैली में। लेकिन दुर्भाग्य कि ये अपना वो प्रभाव नहीं छोड़ पाए जिसकी अपेक्षा थी।
आज का जो हिंदुस्तान है, आज का जो भारत है, उसमें कई दल आप पाएँगे जो समाजवादी पार्टी या राष्ट्रीय जनता दल जनता दल यूनाइटेड, जनता दल सेक्युलर, ये सब सोशलिस्ट पार्टी के ही विकृत रूप हैं। इनके मूल में सोशलिस्ट पार्टी ही है और सोशलिस्ट पार्टी के रूप में कांग्रेस है। सोशलिस्ट पार्टी के मूल में कांग्रेस है। तो कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि वर्तमान की जो बहुत सी पार्टियाँ हैं, उनका मूल, उनका उनकी जड़ हम कांग्रेस में ही देख सकते हैं। और आज की तारीख में समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में है, राष्ट्रीय जनता दल एक बड़ा दल है, जनता दल यूनाइटेड, जनता दल सेक्युलर, कर्नाटक आदि और बहुत से कई क्षेत्रों में सोशलिस्ट के नाम से क्षेत्रीय प्रभाव जरूर डाल रहे हैं। इनमें उस सोशलिस्ट पार्टी की छाप देखी जा सकती है। अब हम आते हैं उस दल पर जिसका जन्म तो स्वतंत्रता के बाद हुआ, लेकिन सत्तर वर्षों में इसने अपने कुछ रूप बदले और आज सत्ता में है, अर्थात भारतीय जनता पार्टी, जिसका मूल नाम हम देखें तो भारतीय जनसंघ। मैंने पूर्व में इसका जिक्र करते हुए आपको बताया था कि भारतीय जनसंघ का गठन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी इसके संस्थापक अध्यक्ष हुए और इस दल की जो जड़ें हैं उसे हम राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और हिंदू महासभा में देख सकते हैं। अर्थात संस्थापक जो सदस्य थे उन्नीस सौ इक्यावन में इसके, इस पार्टी के, ये वे सदस्य थे जो पूर्व में स्वतंत्रता से पहले आरएसएस और हिंदू महासभा से निकले हुए थे, उससे ट्रेनिंग लिए हुए थे, उससे आ, उसकी छत्र छाया में बढ़े थे। जनसंघ की जब बात करते हैं तो उसकी जो विचारधारा, उसको हम स्पष्ट समझ लें। एक देश, एक संस्कृति, एक राष्ट्र, इनके मूल में इनके विचार, एक देश, एक संस्कृति और एक राष्ट्र। इनका मानना था कि देश भारतीय संस्कृति और परंपरा के आधार पर आधुनिक, प्रगतिशील और ताकतवर बन सकता है। अर्थात इनका जोर इस मूल मंत्र में तो था ही, जिसको मैंने कहा एक देश, एक संस्कृति और एक राष्ट्र। इसके अलावा काफी कुछ ये परंपरा परंपरावादी है। परंपराओं पर इनका बड़ा मजबूत विश्वास है, भारतीय संस्कृति पर अटूट विश्वास है और इनका कहना है कि हम अपने संस्कृति और परंपराओं को अक्षुण्ण बनाए रखते हुए भी आधुनिकता की ओर बढ़ सकते हैं, प्रगतिशील हो सकते हैं और ताकतवर बन सकते हैं।
ये वो जनसंघ ही था, जनसंघ पार्टी ही थी जिसने भारत और पाकिस्तान को एक करके अखंड भारत बनाने की बात की थी। अपना सपना देखा था उसने इस रूप में कि हम इन दोनों को एकजुट करने में एक दिन सफल होंगे। ये वही दल है जिसने अंग्रेजी को हटाकर हिंदी को राजभाषा बनाने के आंदोलन में एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सबसे आगे थी बल्कि हिंदी को राजभाषा बनाने के आंदोलन में और अंग्रेजी को हटाने में। ये जो पार्टी है उन्नीस सौ बावन के चुनाव में भाग लेती है तो तीन सीटें इसे मिलती हैं, मैंने आपको बताया, और उन्नीस सौ सत्तावन के चुनाव में चार। शुरुआती सालों में हिंदी बेल्ट में इसका कुछ प्रभाव रहता है, जैसे राजस्थान, मध्य प्रदेश, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, और वो भी शहरी इलाकों में, क्योंकि ग्रामीण स्तर पर इसकी पहुंच और पकड़ नहीं थी। जो भी था वो आरएसएस का था, जो भी थी इसकी पकड़ वो वो हिंदू महासभा की थी। पर आरएसएस और हिंदू महासभा राजनीतिक दल नहीं है। उन इन दो संस्थाओं से जो राजनीतिक दल के रूप में जो लोग सामने आते हैं और जनसंघी कहलाते हैं, वे इस बात पर विश्वास करते थे कि एक राष्ट्र एक संस्कृति हो, और चूंकि इनकी खुद की पैठ अंदर तक नहीं थी, अंदरूनी इलाकों तक, इनका वोट बैंक जो है वो शहरों तक सीमित रहा, वो भी हिंदी बेल्ट में। इनके जो मुख्य नेता थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, बलराज मधोक और कुछ अन्य। बाद में इसका रूप बदलता है, रूप तो नहीं, इसका नाम बदलता चला जाता है। राजनीतिक बदलाव में, चुनावी राजनीति के परिप्रेक्ष्य में कुछ बदलाव होते होते अंततः आज ये भारतीय जनता पार्टी के रूप में खड़ी है। तो हम कह सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की जड़ें जो हैं वो जनसंघ में हैं, और जनसंघ के जो संस्थापक लोग थे, देखा जाए तो एक तरीके से राष्ट्रीय आंदोलन में अपने तरीके से सक्रिय थे, आरएसएस के माध्यम से, हिंदू महासभा के माध्यम से, पर कांग्रेस से इनका कोई जुड़ाव नहीं था। विरोधी दलों के बारे में बात करने के बाद संक्षिप्त में आपको इनकी भूमिका बताना जरूरी होगा। क्या भूमिका रही? पहला, सिद्धांतों के बल पर कांग्रेस की नीति और व्यवहारों की कड़ी आलोचना करते रहना।
और जैसा मैंने कहा, भाषण देने में, वाद विवाद करने में विरोधी दलों के नेता किसी से कम नहीं थे। तार्किक तरीके से विवाद करने में इन्हें महारत हासिल थी और यही लोकतंत्र के लिए बहुत आवश्यक भी था। दूसरी दूसरी भूमिका जो विरोधी दलों ने निभाई वो थी कि शासक दल पर अंकुश इन दलों के कारण लगा। शासन शासक दल की निरंकुशता, तानाशाही पर लगाम लगाने का बहुत महत्वपूर्ण कार्य इन दलों ने किया। कांग्रेस के भीतर भी शक्ति संतुलन को बदलने में, शक्ति संतुलन को आ, में बदलाव लाते रहने में विपक्षी दलों की भूमिका बड़ी अहम रहे, क्योंकि कांग्रेस से ही कई लोग निकलकर नए नए दल बनाते रहे। तीसरा रूप इसके भूमिका की यदि बात करें विरोधी दलों की, तो तीसरा है लोकतांत्रिक राजनीतिक विकल्प, जो एक अच्छे लोकतंत्र के लिए बहुत अहम बिंदु है, वह इन विरोधी दलों ने दिया। और इस प्रकार जो शब्द मैं बार बार बोल रहा हूं, लोकतांत्रिक व्यवस्था को जमीनी स्तर पर बढ़ाया। लोकतांत्रिक राजनीतिक विकल्प, उस समय जो शैशवावस्था में जो दल थे, आज वे सत्ता में हैं। हम जनसंघ की बात कर रहे हैं, जो जनसंघ उन्नीस सौ बावन पचास में जिसका जन्म हुआ, आज वह सत्ता में है और कई वर्षों से सत्ता में रही है, चाहे वो केंद्र में चाहे वो राज्यों में। तो इस प्रकार इनकी भूमिका को नकारा नहीं जा सकता, राजनीतिक विकल्प के रूप में इन्होंने जो काम किया। चौथी भूमिका, शुरुआती सालों में कांग्रेस और विपक्षी दलों के नेताओं के बीच में जो गहरा सम्मान था, जिसके बहुत से कारण थे, उस सम्मान के परिणाम स्वरूप एक अच्छी परंपरा लागू हुई। और उसी परंपरा का परिणाम था कि कांग्रेस इतना भारी भरकम वर्चस्व होते हुए भी तानाशाही रवैया अपनाने से दूर रही। और अंतिम है कि विपक्षी दल के कुछ नेताओं को सरकार में भी शामिल किया जाना, यानी उनकी ऐसी भूमिका भी थी कि वह सरकार में रहते हुए भी विपक्षी दल के हों। और इस प्रकार हम देख सकते हैं कि मंत्रिमंडल में बी आर अंबेडकर थे, श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे, ये दोनों प्रखर विपक्षी नेता थे। इनका सरकार में रहना और विपक्षी विपक्षी दलों की आवाज़ को रखना, ये एक स्वयं में एक बहुत अच्छी लोकतांत्रिक व्यवस्था का शानदार उदाहरण है। चुनावी राजनीति की यदि बात करें तो भारतीय जनता पार्टी सैंतीस दशमलव तीन छह प्रतिशत वोट पाती है जनता का which is the highest vote share जो अधिकतम वोट शेयर है किसी एक पार्टी के द्वारा उन्नीस सौ नवासी के बाद। याद रखेंगे, उन्नीस सौ नवासी यानी वीपी सिंह के प्रधानमंत्री का काल, जब मंडल कमीशन लागू होता है, मंडल आयोग आता है, और अदर बैकवर्ड क्लासेस की एक कैटेगरी के लिए आरक्षण का प्रावधान आता है, जिसको लेकर पूरे देश में भूचाल मचता है। उस समय के बाद से लेकर अब तक में सबसे ज़्यादा वोट शेयर के साथ भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आई है और 303 सीटें जीती है। इस प्रकार उसने अपनी सीटों में और बढ़ावा किया है। इसके अलावा जो यदि हम नेशनल डेमोक्रेटिक फ्रंट की बात करें या अलायंस की बात करें, एनडीए, तो तीन सौ तिरपन सीटें हैं इसके पास 545 में, एक बहुत बड़ी संख्या है। तुलना करें कांग्रेस से, वह काल, उस काल का जिसे हम वर्चस्व का काल कहते हैं, जहां उसके पास तीन सौ चौंसठ, तीन सौ सड़सठ, तीन सौ इकहत्तर सीटें थी, इस चुनाव में उसकी संख्या घटकर, सीटों की संख्या घटकर मात्र बावन हो गई। और इस प्रकार जो वर्चस्वता कांग्रेस की उस समय थी, कमोबेश वैसी वर्चस्वता पिछले गत पंद्रह वर्षों से भारतीय जनता पार्टी की है। आज कांग्रेस की यह स्थिति हो गई कि 10 प्रतिशत सीट भी उसे नहीं मिली है, जो कि आवश्यक है इस बात के लिए कि विरोधी दल का नेता उस दल से आता है जो 10 प्रतिशत सीटें जिसे लोकसभा की मिलती हैं, और विरोधी दल के नेता को लोकसभा के मंत्री का दर्जा मिलता है। दुर्भाग्य से कांग्रेस का ये हश्र हुआ है कि उसे 10 प्रतिशत सीट न मिलने के कारण विरोधी दल के नेता के पद से भी वो वंचित रह गई। कांग्रेस के नेतृत्व में जो यूपीए है, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, उसे इक्यानवे सीट मिली है। बावन कांग्रेस को और शेष सीटें यूपीए को के अलायंस को, कुल सीटें इनकी इक्यानवे हो गई। उसके अलावा एक तीसरा गुट है, एनडीए, फिर यूपीए और तीसरा गुट, उसे कुल अंठानवे सीट मिलती हैं। अध्याय के प्रारंभ में हमने जिन बिंदुओं को बताया था और कहा था कि इन बिंदुओं पर अध्ययन होगा, उम्मीद है वे सारे बिंदु अब आपको स्पष्ट हो गए होंगे। उदाहरण के लिए पहला बिंदु था चुनावी राजनीति के पहले दशक की बातों पर गौर।
कौन कौन सी बातें थी? दूसरा बिंदु, एक स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव प्रणाली की स्थापना, जिसमें चुनाव आयोग मुख्य था। तीसरा, आज़ादी के बाद के शुरुआती सालों में कांग्रेस का दबदबा। और चौथा और अंतिम, विपक्षी दलों और उसकी नीतियों का उद्भव। ये चारों बिंदु आपके इस अध्याय की समाप्ति होते होते आप पूरे कर लिए गए हैं। कांग्रेस की सफलता के कारणों की यदि बात करें तो एक बहुत बड़ा कारण था उसके विभिन्न गुटों में तालमेल और सहनशीलता। अगर कोई समूह नाखुश था तो भी वो पार्टी में बना रहता था, पहली बात। दूसरी बात, पार्टी को छोड़कर विपक्षी की भूमिका से बाहर रहकर दूसरे समूह से लड़ना उसे उचित नहीं लगता था। तीसरा, कांग्रेस की गठबंधनी स्वभाव, जिसे मैं इस तरीके से कहूँगा, कांग्रेस के स्वभाव में था गठबंधन की नीति। तो उसका जो गठबंधनी स्वभाव था, उसकी जो गठबंधनी प्रवृत्ति थी, जिसमें जो भी आए वो गठबंधन में शामिल हो जाए, उसने भी कांग्रेस को आ, के वर्चस्व को बनाए रखने में अहम भूमिका निभाई। और चौथा है सुलह की नीति, समझौते के रास्ते पर चलना और आ, सर्व समावेशी होना, जो किसी भी एक गठबंधन की विशेषता होती है, उसका प्रारंभिक काल में कांग्रेस ने बखूबी पालन किया। कांग्रेस के प्रभुत्व की जो प्रकृति को जिस तरीके से हमने समझा, उसे हम कुछ इस रूप में भी देख सकते हैं। खासकर जब हम तुलना करें अन्य देशों के साथ भी तो और स्पष्ट हो जाएगा, जिसमें पहले है कांग्रेस के प्रभुत्व की स्थिति, अन्य देशों में एक पार्टी के प्रभुत्व और भारत में एक पार्टी के प्रभुत्व में अंतर क्या। तो अन्य देशों की यदि बात करते हैं तो उसमें लोकतंत्र की कीमत पर एक पार्टी का प्रभुत्व रहा, और उसमें उदाहरण है चीन, क्यूबा, सीरिया। संविधान में सिर्फ एक ही पार्टी के लिए अनुमति थी। दूसरी ओर भारत की यदि बात करें तो एक पार्टी का प्रभुत्व लोकतांत्रिक परिस्थितियों में हुआ। लोकतांत्रिक तरीके से एक पार्टी सामने आई तो उसमें कोई गलत नहीं है। और इसको हम दो बिंदुओं में देख सकते हैं, मुख्य और निष्पक्ष माहौल में एक के बाद एक चुनाव होना एक कारण था। दूसरा कारण था कांग्रेस एक सुगठित पार्टी थी, और तीसरा था आज़ादी के आंदोलन के दौरान उसकी जो ऐतिहासिक भूमिका थी। ये तीन बिंदु हुए।
जहाँ तक अन्य देशों की बात है, उसमें एक और बिंदु हम जोड़ सकते हैं, वह है म्यांमार, बेलारूस और इरिट्रिया। इन देशों का, इन देशों में जो है व्यवस्था, शासन व्यवस्था, कहने को तो लोकतांत्रिक, लेकिन सैन्य उपायों के बल पर। पाकिस्तान में भी बहुत बार ऐसा हुआ, जब तथाकथित लोकतांत्रिक व्यवस्था के नाम पर फौज के जनरल सत्ता में आते हैं, फौज के जनरल सत्ता में रहते हुए चुनाव कराते हैं, ये कतई निष्पक्ष नहीं थे।